Right message, right communication. Country Inside News.
देख रहे हैं सीआईएन और हमारे साथ मौजूद हैं राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता एजाज अहमद साहब। सीबीआई की रेड सुबह से पटना में जारी है। राष्ट्रीय जनता दल के दो सांसद और एक एमएलसी पर लगातार रेड जारी है। विधान परिषद में साफ साफ राबड़ी देवी ने कह दिया कि राष्ट्रीय जनता दल इस रेड से डरने वाला नहीं है और बिहार की जनता राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड के साथ है, महागठबंधन के साथ मजबूती से खड़ी है। प्रधानमंत्री मोदी का जो तोता है वह बिहार में सफल नहीं हो सकता है। हम एजाज साहब से समझते हैं कि जो आज रेड हुआ है इस पर आपकी क्या राय होगी। आधिकारिक प्रवक्ता हैं एजाज साहब, बताइए।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि जो महागठबंधन की सरकार जब से बनी है उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी के नेता बेरोज़गार हो चुके हैं। अब बेरोज़गारी में वो पटना की सड़कों पर धरना प्रदर्शन किए, उनको जनता का समर्थन नहीं मिला। उन्होंने जिस तरह का अनर्गल प्रलाप किया उस पर भी जनता का समर्थन नहीं मिला। तब इन्होंने आज जब फ्लोर टेस्ट था तो इन्होंने अपने एजेंसियों का इस्तेमाल किया, उन एजेंसियों का जिसके संबंध में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया है कि आप अपनी विश्वसनीयता बनाए रखने के लिए कार्यशैली में बदलाव लाएँ, और केंद्र सरकार को भी इशारा किया है कि इन एजेंसियों की स्वतंत्रता और स्वायत्तता बनाए रखने के लिए एक आयोग की आवश्यकता है। लेकिन केंद्र सरकार आयोग बनाने की जगह इन एजेंसियों का दुरुपयोग करने में लगी हुई है। न सिर्फ बिहार बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर भी ये विपक्षी दलों के नेताओं को टारगेट करके जो अपना पॉलिटिकल एजेंडा सेट करना चाहते हैं उसी के तहत ये इस तरह का कार्रवाई करते हैं। बिहार में लोकतंत्र को कमज़ोर करने के लिए आज जो इस तरह का एजेंसियों का दुरुपयोग किया गया, ये बिहार में इनका चलने वाला नहीं है।
एजाज साहब, एजाज साहब आप
बिहार में महागठबंधन सरकार जो नफरत के खिलाफ मोहब्बत की राजनीति को आगे बढ़ाने के लिए बनी है, ये 2024 में एक बड़ा जो विकल्प है देश स्तर पर वो देखने को मिलेगा और आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ जाएगा कि बिहार से जो आगाज़ हुआ है 2024 में, अंजाम भी केंद्र सरकार के जो नरेंद्र मोदी की सरकार एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है उसके जाने से होगा, और उसको जाना ही है, क्योंकि देश की जनता भी समझ रही है कि ये पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत, बदले की भावना के तहत भारतीय जनता पार्टी विपक्षी दलों को टारगेट करती है, आम लोगों को महंगाई बढ़ाने का काम करती है और महिलाओं पर अत्याचार की घटनाओं में वृद्धि होने देने में कहीं ना कहीं सरकार की भूमिका है। जैसा कि गुजरात में 11 जो आ,
बिल्किस बानो जो
महिलाओं के बलात्कार के मामले में आजीवन कारावास की सज़ा काट रहे थे, उनको बाइज्जत बरी किया रिमिशन एक्ट के तहत और उनको मिठाइयाँ खिलाई और फूल मालों से स्वागत किया। ये है भारतीय जनता पार्टी का महिलाओं के प्रति सोच। जब भारतीय जनता पार्टी महिलाओं के प्रति ऐसा सोच रखती है तो यहाँ पर देश में किस तरह की स्थिति और परिस्थितियों की सरकार चल रही है, ये सभी लोगों को पता है।
BJP प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने कहा कि नीतीश कुमार ने डेढ़ साल पहले विधानसभा में सुनील सिंह को बोला था कि आप पर जांच होगा क्या, उसी का तो नहीं मानते हैं आप।
तो नीतीश जी ने तो बहुत सारे नेताओं के बारे में बोला है, तो उस पर भारतीय जनता पार्टी के नेता क्यों नहीं छापेमारी करवा रहे हैं? नीतीश जी ने तो जो अपने पूर्व अध्यक्ष हैं उनके ज़मीन का सारा दस्तावेज सामने रख करके बोला कि ये गैर तरी गैर ज़रूरी तरीके से खरीदा गया है, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। क्यों नहीं अब तक ईडी ने उनसे पूछताछ की? इसका मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं राजनीतिक बदले की भावना के तहत ऐसी कार्रवाई करवाती है और इसमें भारतीय जनता पार्टी के बिहार के नेता के साथ साथ केंद्रीय स्तर के नेता भी कहीं ना कहीं ईडी, सीडी, CBI और IT का अपने हित में इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन इनका ये किया गया प्रयास बिहार में सफल नहीं हो सकता है। बिहार में नीतीश जी और तेजस्वी जी के नेतृत्व में जो महागठबंधन की सरकार बनी है, ये मजबूती के साथ आगे बढ़ेगी और देश में भी 2024 में परिवर्तन को मूर्त रूप देने का काम करेगी। और देखेंगे आप कि 2024 में केंद्र में भी बिहार की तरह परिवर्तन होगा।
आप सुन रहे थे एजाज साहब को साफ साफ इन्होंने कह दिया कि संजय जायसवाल की बात में थोड़ी सी भी सच्चाई नहीं। अगर जेडीयू ने आरसीपी पर जो आवेदन दिया है उस पर पहले कार्रवाई सीबीआई को करना चाहिए था, लेकिन सीबीआई ने कार्रवाई नहीं किया। तेजस्वी और नीतीश कुमार को कभी दबाया नहीं जा सकता है। बिहार का लोकतंत्र काफ़ी मजबूत है।